खबरों को विस्तार से जानेंगे बात करेंगे 36 गलके नेता पृतिपक्ष चरणदास महिंत की एक बार फिर से पीम मोदी को लेकर वो विवादित बयान दे बैठे हैं चरणदास महिंत ने पीम मोदी को डिफॉल्टर बता दिया तो चरणदास महंत के एक बार फिर से बिगडे बोर 36 गल के नेता प्रतिपत चरणदास महंत ने प्रधान मंत्री मोदी को लेकर एक बार फिर से विवादित बयान दे दिया है पीएम मुदी को उन्होंने डिफॉल्ट करते हैं एक बाद फिर से हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि कुछी दिन पहले महिंत ने प्रधान मंत्री के सिर्फ होड़ने की बात प्रधान मंत्री मुदी के सामने हाथ में लट लेकर खले होने वाला आदमी चाहिए ऐसी बात उन्हों ने कही थी इसलिए हम कह रहे हैं कि चर्णास महिंत ने एक बाद फिर से पीएम मुदी को लेकर विवादित बयान दे दिया है उनको डिफॉल्टर कह दिया है 36 गल के नेता प्रधिपक्ष चर्णास महिंत रहे हैं मुदी की गारंटी तो 10 साल सपेल होरी है वहिया ज़ दो करोड लोकरी मिले पंद्रा लाख रुपया जितने होने गारंटी दी है हम तो बार-बार अपने विधान सबह में भोले हैं लोगों के सामने बोले हैं इसकी गारंटी बेल हो गई है 36 के लोग समझते है कि वो डिप सब्सक्राइब बात करते ही नहीं, उसकी गारंटी हमारे लिए कोई माई नहीं है, हमको तो सहे जगा बहुत अच्छी दिख रहे हैं आज की तारिक में, ज्यादा जुट बोलना नहीं चाहते हैं, हम लोग भाजपा के तरह 11-11 से कहेंगे नहीं, मगर 5-6 सीटे हम लोग जीत हैं, ये हमको लग रहा है, आने वाले दिनों में हो सकता है, दस हो जाए, नहों हो जाए, ये आने वाले से हो जबता है और इसी पाद एक चर्चा करने के लिए सीदे हम रायपूर का ही रोख कर देंगे, हमारे सयोगी रोहित मिश्रा हमारे साथ लाइव जड़ गये हैं वजर आ रहा है कि सेल्फ गोल लगातार कॉंग्रेस कर रही है, क्योंकि इससे पूर में भी चरंदास महंत नहीं, जो नेता प्रधिपक्ष उनका बयान था, उस बयान के बाद में 36 गड़ में बवाल मच गया था, सियासी गलियारों पे इस बयान की चर्चा हो रही थे, और बयान सामने आ गया है, इस बार जो है वोंको डिफॉल्टर बताया गया, प्रधान मंतरी नहीं, बातचीत नहीं करना चाहिए, तो निश्रत तोर पर प्रधान मंतरी को लेकर जब ऐसी बाते की जाती है, तो इसको अफसर बनाया जाता है, जनता के बीच बजाया जाता है, जनता के बीच पे जाने से इसकी हानी जो है, वो कॉंग्रिस को उठानी पड़ती है, बिल्कुल रोहित, चरणदास महंत को देखकर ऐसा लग रहा है कि बिना सोचे समझे कुछ ही बोल रहा है महंत, सिर्फ होरने की बात कह देते हैं, डिफॉल्टर कह देते हैं चरणदास म बिल्कुल देखे लगातार चरणदास महंत बिवादित बयान क्यों दे रहे हैं, इसकी वज़ा उन्हीं से पूछेंगे, पिछली बार तो बयान जारी कर वो बच गए, और उन्होंने कहा कि मैंने तो 36 गड़िया में कहा था, 36 गड़िया में इसका मतलब ये नहीं होता है, लेकिन एक बार अब फिर से क्योंकि पत्रकारों के सामने ये जवाब दिया गया है, ये बात कही गई है, जहां पे उन्होंने साफ तोर पर डिफॉल्टर कहा है, तो सौम में छवी का नेता अगर इस तरह की बात कर रहा है, और एक बार नहीं लगातार कर रहा है, तो इससे कई सवाल भी खड़े हो रहे है, और वहीं भारती जन्ता पाटी ने ये भी सवाल खड़ा किया है, कि चरंदास महंत के उपर दवाव बनाया जा रहा है, केंद्री नेतित तो लगातार दवाव बना रहा है, और दवाव से बौखला गए हैं चरंदास महंत, और इस तरह का लगातार बयान दे रहे हैं, तो कहीं ने कहीं डिफॉल्टर की बात जब होगी, क्योंकि उन्होंने रोजगार के मुद्दा लेकर ही जो है, वो चरंदास महंत को कल रैली में जवाब दिया था, प्रदान मंतरी नहीं ने कहा था, कि हम युवाओं के साथ जो छल किया गया, युवाओं के जो रोजगार है, वो चीना गया, उसकी जांच करा रहे हैं, इसलिए मेरे लाठी से सर फोडने की बात कही रही है, और वहीं पर चरंदास महंत ने भी जो बयान दिया है, उसमें भी उन्होंने ये कहा, कि हम जो च्छतिसगड की जनता है, ठीकर रोहित मैं ल पंद्रा लाग रुपया मिला ने जितने हुने गारंटी दी है, हम तो बार बार अपने विधान सबह में भी बोले हैं, लोगों के सामने बोले है, इसकी गारंटी फेल हो गई है, शक्तिसगड के लोग समझते हैं, कि वो डिपाल्टर आजबी है, उसकी गारंटी हमारे लि लोग जीत रहे हैं, यह हमको लगा है, आने वाले दिनों में हो सकता है, दस हो जाए, नहों हो जाए, यह आने वाले से हो सकता है, देखिए रोहित लगाता जुड़े हुए हैं, रोहित, पिछली बार जब सिर्फ होड़ने की बात कही थी, पी एम मोदी का चानदास महिंत 36 गड़िया संस्कृती की आड़ में बचने की कोशिश की, लेकिन इस बार तो साफ साफ वो कहते हुए नजर आए हैं कि 36 गड़ के लोगों को प्रधान मंत्री मोदी डिफॉल्ट लगते हैं, अब कैसे डिफेंट करेंगे आप इसे, महिंत जी से अगर सवाल किया जाए तो उसे अब किसकी आड़ में डिफेंट करेंगे इस बयान को, रोहित, फस चुके हैं फिर से, बिल्कुल देखिए, फिर से फस चुके हैं और पिछली बात तो संस्कृती का हावाला दे दिया गया था, लेकिन अब 36 गड़ को जोड़ते हुए ही कह दिया गया कि 36 गड़ के ज जो है उनके उनक तक बात जो है वो जाने वाली है, जब लोगसभा का चुनाओं है और लोगसभा के चुनाओं पे आप जोड़दार धुवाधार प्रचार प्रसार कर रहे हैं और आपकी पतनी ही एक लोगसभा सीट से संसदी का चुनाओं लड़ रही है, तो कहीं ने कही इसे मुश्किले बढ़ेंगी पार्टी की तो मुश्किले बढ़ेंगी क्योंकि पार्टी के बढ़े नेता हैं आप और सरवाधिक नेताओं में से एक आते हैं लेकिन इसके लाबा कोरभा लोग सभा सीटों पर भी समी करते हैं मुझे लगता है कि जब फिछली बार पीम मोदी को लेकर चरणदास महिंत ने बयान दिया था तो पार्टी ने शायद उसे गंभीरता से नहीं लिया और इसलिए दोबारा पीम मोदी को लेकर बयान दे दिया कोई नोटिस भेजना चाहिए था कि भाई भाशा की मर्यादा तो कॉंग्रेस में कि जो कॉंग्रेस में हैं वो एक्शन नहीं लिया जाता अगर गंभीर स्थिती बन जाएगी छोटे स्थर का कारे करता है तो उस पर एक्शन देखने को मिलता है लेकिन बड़े स्थर के अगर कोई नेता है तो उन पर जल्दी एक्शन देखने को नहीं मिलत और इसी समस्या के कारण देश में और 36 गड़ में कॉंग्रेस की स्थिती लगातार बदल रही है और जो कॉंग्रेस सत्ता पर बनी हुई थे आप सोचिए कि जो सत्ता पर चौमन सीटों के साथ में जो सत्ता पर है जिसके पास 17 का बहुमत था वो अगर सरकार खो देती है तो फर जो है जो है वो यही है कि अगर पार्टी लीकसे लागातार बात हट कर की जा रही है लेकिन पार्टी ही उसके बदल के समस्या यहीज है और जिसके कारण जो लगा-तार है बड़े नेता बयान दे रहे हैं, कार्यकरताओं में भी रोश है, कॉंग्रेस के नेता जो है वो पार्टी छोड़ रहे हैं, भाजपा में शामिल हो रहे हैं, तो कही तरह के समीकरन है और जिस पे ये साफ नजर आ रहा है कि एक्शन की कमी और एक संगठन की जो सक्ती होती है, साथ चले की, रोहित की शायद कॉंग्रेस सोच नहीं पारी है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, रोहित बहुत शुक्रिया